इसमें हम क्लस्टर रैंडम सैम्पलिंग पे गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इस पे गुफ्तगू करने से पहले मैं चाहूँगा कि हम चंद मिनट में इस डिस्टिंक्शन को समझ लें कि स्ट्रेटिफिकेशन में और क्लस्टरिंग में फ़र्क क्या होता है। ये दोनों तरीके पॉपुलेशन के अंदर पॉपुलेशन को सब ग्रुप्स में डिवाइड करने के तरीके हैं, लेकिन ये इनमें फ़र्क समझना इसलिए ज़रूरी है ताकि आप स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग को क्लस्टर रैंडम सैम्पलिंग से अलहदा कर सकें। सो स्ट्रेटा में जैसे हमने पहले भी पिछले मॉड्यूल में देखा था कि हम अपनी पॉपुलेशन को दो या दो से ज़्यादा सब ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं और डिवीजन के अंदर जो बुनियादी असूल है वो ये है कि आप जो भी ग्रुप बनाएंगे उस ग्रुप में आने वाले तमाम लोगों में कम अज़ कम एक करेक्टरिस्टिक कॉमन होगा, बेशक बाकी तमाम चीज़ों में वो एक दूसरे से फ़र्क हों। मसलन असातिज़ा वाली मिसाल ले लीजिए, तो मैंने फ़र्ज़ कर लीजिए कि उनके जेंडर की बुनियाद पे सब ग्रुप बनाए। जेंडर की बुनियाद पे एक ग्रुप बना मेल टीचर्स का और एक बना फीमेल टीचर्स का। जितने भी लोग मेल टीचर्स के ग्रुप में आएंगे उनमें एक बात तो मुश्तरक है, वो तमाम मेल हैं। इसके अलावा उनकी एज, उनकी क्वालिफिकेशन, उनका एक्सपीरियंस, सब कुछ फ़र्क हो सकता है। जो भी बाकी करेक्टरिस्टिक्स हैं वो भले ही एक दूसरे से फ़र्क हों, एक बात बहरहाल उनको एक ग्रुप में रखने की वजह है और वो बात है उनका जेंडर, यानी उनका मेल होना। तो आप इसको यूं याद रख सकते हैं कि जब आप स्ट्रेटा को डिफाइन करेंगे तो स्ट्रेटे से मुराद ये है कि ऐसी ऐसा ग्रुप जिसमें मौजूद लोगों में या एलिमेंट्स में कम अज़ कम एक करेक्टरिस्टिक मुश्तरक होना चाहिए, चाहे बाकी तमाम करेक्टरिस्टिक्स एक दूसरे से फ़र्क हों। इसके मुकाबले में क्लस्टर्स में जब आप ग्रुपिंग करते हैं तो उनमें तमाम बातें एक दूसरे से फ़र्क हो सकती हैं, तमाम बातें एक ग्रुप के अंदर, लेकिन जब आप एक जगह के क्लस्टर को दूसरी जगह के क्लस्टर से कंपैरिजन करते हैं तो देखिए क्लस्टर बुनियादी तौर पे लोकेशन की बुनियाद पे बनाए जाते हैं। जब भी आपको सैम्पलिंग करनी है और लोग बहुत स्प्रेड हुए हुए हैं, मुख्तलिफ दूर दूर इलाकों में फैले हुए हैं, और आप उसको फिर लोकेशन की बुनियाद पे सिलेक्ट करते हैं, एक लोकेशन पे मौजूद तमाम लोगों को मुंतखब करना होता है, तो आप एक बात को इंश्योर करते हैं कि उनमें तमाम बातें जो हैं वो एक एक जैसी होनी चाहिए, सिर्फ एक बात उनमें फ़र्क होगी। जैसे स्ट्रेटिफाइड में था ना कि एक चीज़ मुश्तरक होगी, बाकी सब फ़र्क होंगी, क्लस्टर में इसका उलट है।
एक चीज़ जो है वो डिफरेंट होगी, बाकी तमाम चीज़ें मुश्तरक होंगी। मिसाल के तौर पे क्लस्टर्स में मैं कहता हूँ कि मैंने यूनिवर्सिटीज़ के असातिज़ा पे रिसर्च करनी है और यूनिवर्सिटियाँ दूर दूर फैली हुई हैं, तो मैं बजाय इसके कि हर यूनिवर्सिटी से दो दो टीचर लूँ, मैं कुछ यूनिवर्सिटियाँ मुंतखब कर लूँगा और वहाँ के तमाम असातिज़ा ले लूँगा। तो आप देखिए, यूनिवर्सिटी ए के असातिज़ा हों या यूनिवर्सिटी बी के असातिज़ा हों, उनके दरमियान तमाम चीज़ें एक ही जैसी होंगी। फ़र्क क्या है? उनकी लोकेशन डिफरेंट है। तो उनमें एक बात फ़र्क है, लोकेशन, कि वो एक दूसरे से अलहदा अलहदा जगहों पे बैठे हुए हैं। लेकिन अगर उनके अंदर देखा जाए तो एक साथ एक जगह के असातिज़ा अगर दूसरी जगह के असातिज़ा के साथ तमाम चीज़ों में एक ही जैसे हैं, अलावा इसके कि उनकी लोकेशन फ़र्क है, तो मैं कहूँगा कि ये क्लस्टर्स हैं। तो अब अगर मैं इसको समराइज़ करूँ तो देखिए, स्ट्रेटिफाइड में जो ग्रुप मैं बनाता हूँ उसकी बुनियाद क्या है कि उस ग्रुप में एक करेक्टरिस्टिक कॉमन होना चाहिए कम से कम, बाकी तमाम फ़र्क भी हो जाए तो खैर है। और क्लस्टर्स में तमाम चीज़ें उनमें मुश्तरक होनी चाहिए अलावा उस एक चीज़ के जिसकी बुनियाद के मैं उनको क्लस्टर कह रहा होता हूँ। और मेरी मिसाल को अगर आप दोबारा रिकॉल करें तो क्लस्टर्स की मिसाल क्या आती कि उनकी लोकेशन डिफरेंट है, सो एक करेक्टरिस्टिक फ़र्क है कि वो अलहदा अलहदा जगहों पे हैं, इसके अलावा उनमें तमाम चीज़ें मुश्तरक होनी चाहिए, जो कि मसलन यूनिवर्सिटी ए में असातिज़ा, यूनिवर्सिटी बी में असातिज़ा, तो वो दोनों एक ही तरह के होंगे, अलावा इसके कि उनका एक करेक्टरिस्टिक जो है वो नहीं मिलता आपस में, और वो क्या है कि उनकी लोकेशन फ़र्क है। तो ये इन अ वे इन दोनों को डिफाइन करना हो तो एक दूसरे से बिल्कुल ऑल टुगेदर फ़र्क कॉन्सेप्ट है, इस सेंस में कि स्ट्रेटिफाइड में एक कॉमन करेक्टरिस्टिक्स, बाकी सब कुछ डिफरेंट, उसमें दूसरे क्लस्टर्स में सब कुछ एक जैसा, सिर्फ एक करेक्टरिस्टिक फ़र्क होगा, तो वो क्लस्टर कहलाएंगे। ये बात अब आप ज़हन में रखें। तो अब मैं आपको Cluster Sampling समझाता हूँ। इसका मतलब है जब मैंने अपनी पॉपुलेशन को का स्प्रेड चेक करूं और मुझे पता चले कि यार टीचर्स जो हैं वो सब जगहों पे एक ही तरह के हैं, मसलन पंजाब यूनिवर्सिटी में, यूईटी में, इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में, कायद आज़म यूनिवर्सिटी में, पेशावर यूनिवर्सिटी में असातिज़ा पढ़ाते हैं और वो सब एक ही तरह के हैं, उनका स्प्रेड, उनके करेक्टरिस्टिक सेम है। तो मैं बजाय इसके कि हर यूनिवर्सिटी में जाके दो दो टीचर से डाटा लूँ, जो कि मेरे लिए खासा मुश्किल होगा, तो मैं अगर वो एक ही तरह के हैं तो मैं उनमें से चलता हूँ, कोई दो चार यूनिवर्सिटियाँ ले लेता हूँ, तो जो वहाँ से टीचर आएंगे वो बाकी यूनिवर्सिटियों को भी रिप्रेजेंट कर रहे होंगे। तो मैं इस बुनियाद पे कि मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के असातिज़ा के जो ग्रुप है वो असल में आइडेंटिकल है, एक ही तरह के हैं।
अब उनमें से मैं सारों को लेने की बजाय अपने सैंपल में, क्योंकि वो आइडेंटिकल हैं, तो सारी यूनिवर्सिटियों से एक एक दो दो चार चार टीचर नहीं लेता, बल्कि मैं पूरी यूनिवर्सिटी ही ले लूँगा जहाँ से मुझे डाटा चाहिए। तो मैं 200 यूनिवर्सिटियाँ हैं पाकिस्तान में, मैं उनमें से कोई 20 या 25 यूनिवर्सिटियाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ और जिस यूनिवर्सिटी में भी जाऊँगा उस यूनिवर्सिटी के तमाम असातिज़ा से डाटा ले लूँगा, पूरे क्लस्टर से। तो मेरे इस एग्जाम्पल में जो यूनिवर्सिटियाँ हैं वो अब क्लस्टर्स हैं और मैं 200 समथिंग पाकिस्तान में यूनिवर्सिटी हैं, उनके अंदर से चंद यूनिवर्सिटियों को यानी चंद क्लस्टर्स को सिलेक्ट कर लूँगा और फिर जिस क्लस्टर में भी जाऊँगा उस क्लस्टर में मौजूद तमाम असातिज़ा से डाटा कलेक्ट कर लूँगा। और इसलिए आप देखिए तो इसमें कहते हैं कि हम इंटैक्ट ग्रुप, एक यूनिवर्सिटी बेसिकली एक इंटैक्ट ग्रुप है जो लार्जर पॉपुलेशन के अंदर एक स्मॉलर ग्रुप है, तो मैं पूरा इंटैक्ट ग्रुप जो है वो ले लेता हूँ। लेकिन बुनियादी शर्त याद रखनी है कि उनके तमाम क्लस्टर्स के करेक्टरिस्टिक्स सेम होने चाहिए, अलावा एक बात के कि उनकी लोकेशन फ़र्क हो जाती है, बस बाकी तमाम कुछ सेम होगा तो मैं उनको क्लस्टर्स कह सकता हूँ, वरना मैं उनको क्लस्टर्स नहीं कह सकूँगा और फिर Cluster Samping भी नहीं कर सकूँगा। तो इस तरीके से आप अपना टाइम और अपना एक्सपेंस जो है वो बचा सकते हैं अगर आप ये श्योर हैं कि आप जिनके साथ काम कर रहे हैं वो तमाम क्लस्टर्स आइडेंटिकल हैं। करने का तरीका जैसे हम पहले भी यही स्टेप्स हैं तमाम तरह की सैम्पलिंग में, आप पॉपुलेशन आइडेंटिफाई करते हैं, उस पॉपुलेशन में से पहले आप फैसला करते हैं कि आपने अगर Cluster Samping करनी है तो कितने क्लस्टर सेलेक्ट करने होंगे, तो सैंपल साइज़ आप मुंतखब कर लेते हैं और फिर उन सैंपल साइज़ को सामने रखते हुए टोटल क्लस्टर्स में से आप रैंडमली, यानी अगर 200 यूनिवर्सिटियां थीं तो आप सबके नाम की एक एक स्लिप डालते हैं, जितने उनमें से सिलेक्ट करने थे, लेट्स से 25 यूनिवर्सिटियां लेनी थी तो 25 स्लिप्स मैं निकाल लेता हूँ, जैसे लॉटरी के मेथड में हमने पहले देखा था उस तरह से। तो मैं कहूँगा मैंने 25 जो क्लस्टर्स हैं वो सिलेक्ट कर लिए हैं और फिर जो भी क्लस्टर मेरे सैंपल में आ गए हैं उन क्लस्टर्स के अंदर मौजूद तमाम सब्जेक्ट्स, यानी मेरे इस केस में सब्जेक्ट असातिज़ा हैं, तो मैं उन तमाम असातिज़ा से वहाँ जाके डाटा कलेक्ट कर लूँगा। इस तरीके से जो मैं सैंपल मेरे पास आएगा, मैं कहूँगा मैंने stratified cluster sampling sorry cluster sampling इस्तेमाल किया है, क्लस्टर रैंडम सैम्पलिंग। और अगर मैं इसको फर्दर सेग्रीगेट करना चाहूँ तो उसके तरीके में इसके बाद मल्टी स्टेज सैम्पलिंग में जाके देखेंगे, लेकिन क्लस्टर की हद तक सिर्फ इतना ही है कि मैं टोटल नंबर ऑफ क्लस्टर्स में से एक सर्टन नंबर ऑफ क्लस्टर्स जो है वो सिलेक्ट करूंगा एज ए सैंपल, और उसके लिए तरीका वही सिंपल रैंडम तरीका जो है कि तमाम क्लस्टर्स के नाम की स्लिप्स डाल लेंगे और अपने जितने चाहिए आपको क्लस्टर आप उसी सिंपल रैंडम सैम्पलिंग के तरीके से उनको वहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। इस तरीके से इस प्रोसीजर के ज़रिए से आप अपनी अननेसेसरी एफर्ट।
और अपनी कॉस्ट को सेव कर सकते हैं अगर ये रेलेवेंट हो तो।